नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से आप आपका जो बिजली का बिल है, जो कि अभी बंद कर दिया गया है, आपको कॉपी उसकी नहीं मिलती है, घर पर नहीं आता है आपका बिजली का बिल। और साथ ही अभी नई अपडेट ये है कि आपका जो बिजली का बिल है वो आपको एसएमएस के जरिए मिलता है। इस पर भी एक नई अपडेट आ गई है कि आपका यदि बिजली का बिल आपके मोबाइल पर एसएमएस पर नहीं आ पा रहा है, कई बार क्या होता है कि आपका मोबाइल स्विच ऑफ होता है या नॉट रीचेबल होता है, तो आपको आपका बिजली बिल का एसएमएस नहीं मिल पाता है। तब आप उस बिजली बिल को कैसे प्राप्त करेंगे कि कितना आपका बिजली बिल आया, कैसे आप पता करेंगे, तो उसके लिए अब नई अपडेट आ गई है कि आप आपका जो Whatsapp है, Whatsapp के जरिए आप अपना बिजली बिल की सूचना प्राप्त कर सकते हैं। बिजली बिल की सूचना आपसे एमपीबी जो बिजली जो अपना बिजली विभाग है वो आपको Whatsapp के जरिए आपका बिजली बिल की सूचना देगा। इसलिए जितने भी लोग मध्य प्रदेश बिजली वितरण कंपनी के जो उपभोक्ता हैं वो अपना जो Whatsapp नंबर है वो उसी मोबाइल नंबर से बनाएं जो आपका एमपीबी जो आपने बिजली विभाग में दिया हुआ है, रजिस्टर्ड किया हुआ है, उस नंबर से आप फटाफट अपना एक Whatsapp नंबर तैयार कर लें, Whatsapp बना लें, ताकि आपको जो बिजली का बिल है Whatsapp में मिल सके। यदि आपका नंबर नॉट रीचेबल भी रहता है तो आपको वो बिल Whatsapp पे मिल जाएगा। अभी Whatsapp पे बिल आपका क्या होता है, आप जब बाद में नेट ऑन करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको दिखाई दे देगा, जबकि एसएमएस में ऐसा नहीं होता है। यदि आपका फ़ोन बंद है और आप उसके बाद फ़ोन चालू करेंगे तो वो एसएमएस आपको वापस नहीं मिलता है, इसमें ऐसा है। लेकिन Whatsapp में क्या है कि जब भी आप फ़ोन ऑन करेंगे आपको आपका बिजली का बिल दिखाई दे देगा। तो इससे इसमें क्या अपडेट है, चलिए ये वीडियो में हम आपको इसको पूरा प्रोसेस बताएंगे किस तरह से आप आपका मोबाइल नंबर पर Whatsapp में अपना बिजली बिल बुलवा सकते हैं। साथ ही यदि आपका Whatsapp नंबर गुम हो जाता है तो उसके बाद उस नंबर को आप उस मोबाइल नंबर को आप कैसे चेंज करवा सकते हैं, अपना आप Whatsapp नंबर कैसे बदलवा सकते हैं ताकि आपको नए Whatsapp नंबर पर बिजली बिल आ सके। साथ ही यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप अपना मोबाइल नंबर कैसे रजिस्टर्ड करवाएंगे वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगता है, जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये हमारा Whatsapp का जो स्क्रीन है, इस पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमको एक एसएमएस प्राप्त हुआ है, Whatsapp प्राप्त हुआ है, जिसमें M P P K V V C L की तरफ से हमें एक मैसेज प्राप्त हुआ है। इस पर हम आपको दिखा देते हैं ये क्या मैसेज है। ये देखिए यहाँ पर ये एक मैसेज प्राप्त हुआ हमें जिसमें लिखा हुआ है, प्रिय उपभोक्ता, मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर द्वारा आपका बिजली बिल अब आपके Whatsapp नंबर पर भी भेजा जाएगा। यदि भविष्य में आपका Whatsapp नंबर परिवर्तित होता है तो कृपया 1912 पर फ़ोन कर तत्काल अपडेट करवा लें। मतलब यदि आपका ये एसएमएस आ रहा है और उसके बाद कल को यदि आपका Whatsapp नंबर चेंज हो जाता है, आपका मोबाइल नंबर गुम हो जाता है, तो आप 1912 पर कॉल करके नया नंबर अपडेट करवा सकते हैं और उस पर अपना बिजली बिल प्राप्त कर पाएंगे। ये एक नई फैसिलिटी यहाँ पर बिजली विभाग द्वारा दी जा रही है, मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी द्वारा।
इसमें यदि जिन लोगों का नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो वो लोग को, वो लोग क्या करेंगे, 1912 पर फटाफट कॉल कर लेंगे और अपना वहाँ पर अपना जो नया नंबर है वो रजिस्टर्ड करवा देंगे, ताकि आपका जो बिजली का बिल है वो आपको नए नंबर पर Whatsapp के ज़रिए प्राप्त हो सके। तो इसके लिए जब आप यहाँ पर कॉल करेंगे 1912 पर, तो इसके लिए आपको एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जिसकी आवश्यकता पड़ेगी, तो वो क्या है, वो है आपका I V R S I D. तो ये जो I V R S number होता है, जो I D होती है, वो आपका जो पुराना Bijli Bill आपके पास होगा उसमें आप देखेंगे सबसे ऊपर पर आपको एक I V R S I D लिखी रहती है। उस I V R S I D को आप यहाँ पर बताएंगे, आपका जो जिनसे बात होगी यहाँ पर जब कस्टमर केयर अधिकारी आपसे बात करेंगे तो वो सबसे पहले आपका नाम और आपका सर्विस आईडी जो होती है, I V R S I D, वो आपसे पूछेंगे। सर्विस क्रमांक के ऊपर लिखी रहती है, वो आपको यहाँ पर बताना होगा। जैसे ही आप बताएंगे उसके बाद वो आपका डिटेल चेक करेंगे और आपका नंबर अपडेट कर देंगे, ताकि आपको बिजली का बिल जो है वो Whatsapp पे मिलने लगेगा। तो हमें उम्मीद है ये बहुत अच्छी और सही जानकारी है जो आपको पसंद आएगी, ताकि आप लोग अब से वीडियो जो भी बिजली का बिल है वो आप यहाँ पर Whatsapp के ज़रिए प्राप्त कर पाएंगे। जिन लोगों के पास Whatsapp की सुविधा नहीं है वो 1912 पर कॉल करके अपना नया नंबर अपडेट करवा लें, ताकि आपको नए नंबर पर बिल की जो राशि है वो पता चल सके। यदि आप Whatsapp चला सकते हैं, हालांकि आजकल तो सभी लोग Whatsapp चला रहे हैं, तो अपना फटाफट अपना Whatsapp नंबर आप रजिस्टर्ड करवा लें 1912 पर कॉल करके, ताकि आपको अपना जो नेक्स्ट मंथ का Bijli Bill है वो आपको Whatsapp पे मिलना स्टार्ट हो गए। ये एकदम नई अपडेट है, अभी अभी ये स्टार्ट की जा रही है फैसिलिटी। तो हमें उम्मीद है हमारी ये बताई हुई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आएगी और आप सभी इस जानकारी का लाभ उठाएंगे। वीडियो और जानकारी यदि आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ताकि और भी लोग इस जानकारी का फ़ायदा उठाएं और वो लोग अपना जो Bijli Bill है उसमें नंबर अपडेट करवा लें, ताकि उनके Whatsapp पर Bijli Bill आ सके। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ। साथ ही आप वीडियो को देख ही रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ताकि आपको ऐसी ही जानकारियाँ मिलती रहें।